Hello everyone, welcome back to my channel. First of all आप सबको happy new year. I know थोड़ा सा लेट हूँ क्योंकि कुछ मेडिकल इमरजेंसी में फंस गया था और इसलिए वीडियो भी नहीं डाल पाया काफ़ी कुछ दिनों से। इसके बारे में भी आपको आने वाले टाइम में जल्द ही बताएंगे प्रॉपर अलग से एक वीडियो बनाकर। तो यार नया साल है, नई बाइक्स भी आएगी, तो इसलिए शुरुआत करते हैं एक नई वीडियो की एक नई उम्मीद के साथ कि ये नया साल सबके लिए अच्छा निकले और सब सेफ रहें। काफ़ी कुछ नया नया हो गया है बट फैमिली अभी भी वही पुरानी है, लेकिन नए लोग जुड़ ज़रूर सकते हैं वो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दबाकर। पिछले कुछ वीडियोस पर आप सब लोगों ने काफ़ी अच्छा रिस्पांस दिया है, उसके लिए आप सबको दिल से thank you और उम्मीद करूंगा आगे आने वाले टाइम में भी आप ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखें। तो यार बातें बहुत होगी, शुरुआत करते हैं एक नई वीडियो की नए टॉपिक के साथ। तो टाइटल एंड थंबनेल देख के आपको आइडिया लग गया होगा कि हम किस बारे में बात करने वाले हैं। उन 5 बाइक्स की जो बेस्ट है under the budget of 1 lakh rupees. Actually क्या है कि इस रेंज में ऑप्शंस तो काफ़ी सारे अवेलेबल हैं, बट कौन सा मतलब किसके लिए सूटेबल है ये आपको खुद डिसाइड करना पड़ेगा। तो इस लिस्ट में जो बाइक्स हैं उनकी प्राइसिंग 80,000 से 1 लाख के बीच में है एंड ये जितनी प्राइजेस है सब एक्स शोरूम है, एक्स शोरूम दिल्ली। तो ज़्यादा डिले ना करते हुए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की। और आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। तो यार बात करें इस लिस्ट में नंबर 5 बाइक की, वो है हीरो की तरफ से glamour xtec. ये इकलौती बाइक है इस सेगमेंट में हीरो की तरफ से जिसमें ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलती है GPS के साथ। लुक वाइज ये बाइक पल्सर जितनी स्पोर्टी नहीं है बट स्टिल काफ़ी बेटर है इस रेंज में अदर बाइक्स के कंपैरिजन में। अब बात करें इसके इंजन की, तो इसमें आपको 124.7 cc का single cylinder air cool engine देखने को मिलता है, जो कि 10.72 bhp की power at 7500 RPM and 10.6 Nm का टॉर्क एट 6000 RPM produce करता है। एंड इस बाइक में 5 स्पीड ट्रांसमिशन देखने को मिलता है। हालांकि आप जानते हैं इन बाइक्स का टॉप एंड इतना अच्छा नहीं होता है, बट स्टिल इस बाइक में आपको अप्रॉक्स 95 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड मिल जाती है। और अगर लुक्स की बात करें तो लुक वाइज बाइक पिछले मॉडल से कंपैरिजन में काफ़ी बेटर है। फ्रंट में आपको फुल LED headlight cluster मिलता है, जबकि बाकी जो पार्ट्स हैं जैसे इंडिकेटर एंड टेल लाइट वो रेगुलर हीरो ग्लैमर की तरह ही है। और जो पिलियन सीट है वो थोड़ी सी स्टेप अप कर दी गई है ओल्ड ग्लैमर के कंपैरिजन में, जिससे कि लुक थोड़ा सा और बेटर हो जाता है। एंड जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है बाइक का वो फुली डिजिटल है, जिसके अंदर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का भी ऑप्शन है GPS के साथ में, जिसमें कि आप अपने मोबाइल से कनेक्ट करके आपके जो भी नोटिफिकेशन है मोबाइल के वो आप उसमें देख सकते हैं। और अगर बात करें माइलेज की, तो वो इसमें आपको 55 टू 60 के बीच में ईजिली मिल जाएगा और हाईवे पर आपको 60 प्लस दे देती है। और फाइनली बात करें इसकी प्राइसिंग की, तो वो 83,500 है, जो कि एक्स शोरूम है। तो ये था इस बाइक के बारे में। अब आते हैं नेक्स्ट बाइक पर।
तो जो बाइक इस लिस्ट में नंबर 4 पर है वो है TVS की तरफ से Tvs raider. ये बाइक कुछ टाइम पहले ही कंपनी ने लॉन्च करी थी एंड जिस प्राइस सेगमेंट में ये बाइक लॉन्च हुई है इसके लुक्स एंड फीचर्स को ध्यान में रखते हुए वो काफ़ी अट्रैक्टिव है। कंपनी ने ये बाइक स्पेशली कॉलेज स्टूडेंट्स को ध्यान में रखते हुए डिज़ाइन करी है। अगर शुरुआत करें इसके इंजन से तो कंपनी ने इसमें 124.8 cc का single cylinder air cooled engine दिया है, जो कि 11.2 bhp की power at 7500 RPM and 11.2 Nm का टॉर्क एट 6000 RPM produce करता है। एंड इस बाइक में भी 5 स्पीड ट्रांसमिशन मिलता है। और अगर टॉप स्पीड की बात करें तो ये 100 किलोमीटर पर आवर तक ईजिली चली जाएगी। लुक्स की बात करें तो आपको एक 125 cc bike के अकॉर्डिंग इसके लुक्स काफ़ी सही है। इसमें फ्रंट में आपको एक यूनिक LED headlight का सेटअप मिलता है विद LED DRLs। Indicators आपको हेलोजन ही मिलेंगे, जबकि टेल लाइट LED है। एंड स्पोर्टी लुक के लिए कंपनी ने इसमें स्प्लिट सीट दी है। जो पिलियन सीट है वो की से आप अनलॉक कर सकते हैं एंड उसमें कोई अपना छोटा सामान डॉक्यूमेंट से आप उसमें रख सकते हैं। इंस्ट्रूमेंट कंसोल भी इस बाइक में आपको फुली डिजिटल देखने को मिलता है एंड उसमें काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हैं। और तो और बाइक में आपको USB socket भी मिलता है, जिससे कि आप अपना स्मार्टफोन एनी टाइम चार्ज कर सकते हैं। और साथ ही इसमें दो तरह के मोड आप देख सकते हैं, that is power mode and eco mode. In power mode आपको 10% एक्स्ट्रा मतलब पावर प्रोड्यूस करती है बाइक, ज़्यादा टॉप स्पीड अचीव कर पाते हैं। एंड इन इको मोड आपको एवरेज या फ्यूल इकोनॉमी आपकी बेटर हो जाती है। और अब बात करें माइलेज की तो वो आपको 55 से 60 के बीच देखने को मिल सकता है। एंड जिसकी प्राइसिंग है वो है 85,400 एक्स शोरूम दिल्ली। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट बाइक पर जो इस लिस्ट में नंबर 3 पर है, वो है Bajaj Pulsar 125 split seat. Bajaj Pulsar एक मोस्ट पॉपुलर मोटरसाइकिल ब्रांड है इंडिया में अमोंग यंग राइडर्स। और अगर बात करें पल्सर 125 की तो वो लुक वाइज पल्सर 150 की तरह ही है, जो कि 125 को इस सेगमेंट में काफ़ी बढ़िया ऑप्शन बना देता है अदर बाइक्स के कंपैरिजन में। इसमें भी आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं, एक तो 125 split seat and another one is Pulsar 125 neon. और इसमें आपको ड्रम एंड डिस्क का ऑप्शन भी मिल जाता है। तो अगर शुरुआत करें इसके इंजन से तो इसमें कंपनी ने 124.4 cc का single cylinder air cooled engine provide किया है, जो कि 11.64 bhp की power at 8500 RPM and 10.8 Nm का टॉर्क एट 6500 RPM produce करता है। एंड इसमें भी आपको 5 स्पीड ट्रांसमिशन देखने को मिलेगा। और एक 125 cc की बाइक होने की वजह से इसकी टॉप स्पीड भी समथिंग आपको अराउंड 95 to 100 kilometre per hour तक ईजिली मिल जाती है। लुक्स की बात करें तो इस बाइक में सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, जो कि बाकी पल्सर की तरह ही है। हेडलाइट एंड टेल लाइट आपको एज यूजुअल पुरानी पल्सर जो थी उसके तरह ही मिलती है। सेम वही लुक होने के बावजूद भी ये बाइक आज भी काफ़ी मस्कुलर एंड स्पोर्टी लगती है। ग्लैमर एंड Tvs raider की तरह इसमें Bluetooth connectivity and all options आपको नहीं मिलते, but still looks and performance wise ये ऑब्वियसली उनसे बेटर है, इसीलिए ये लिस्ट में नंबर 3 पर है। और बात करें इसके माइलेज की तो ये ईजिली आपको 50 to 55 kilometre पर लीटर तक का दे देगी। और फाइनली आए इसकी प्राइसिंग पर तो ये आपको 87,000 एक्स शोरूम पड़ेगी।
तो यार अब बात करते हैं इस लिस्ट में जो बाइक सेकंड नंबर पर है, वो अगेन बजाज की तरफ से है, that is Pulsar NS 125। पहले NS series में सिर्फ एक ही बाइक आती थी, that is NS 200, but अब NS 160 and 125 भी लॉन्च कर दी गई है। NS 125 भी सेम NS 200 वाले फ्रेम एंड चेसिस पर बिल्ट है, लुक्स वाइज सेम वैसी ही है एंड 125 सी सेगमेंट में और इस प्राइस रेंज में ऐसी स्पोर्टी लुक और किसी बाइक में नहीं है। यही वजह है कि ये बाइक इस लिस्ट में नंबर सेकंड पर है। तो शुरुआत करते हैं इंजन से। तो कंपनी ने इसमें 124.4 cc का single cylinder air cooled engine provide किया है, जो कि 11.83 bhp की power at 8500 RPM and 11 Nm का टॉर्क एट 7000 RPM पर प्रोड्यूस करता है। पावर इस बाइक की ऑब्वियसली ज़्यादा है दूसरी 125 cc bike से, बट इसके वेट ज़्यादा होने की वजह से ये बाइक इनिशियल पिकअप में उनसे पीछे है। एंड इसमें भी आपको 5 स्पीड ट्रांसमिशन मिलता है। और बात करें लुक्स की, तो वो ऑब्वियसली ये स्टैंड आउट करती है बाकी सभी 125 cc bike से इसके एग्रेसिव लुक्स की वजह से। NS 125 में आपको split seat, clip on handle bars भी देखने को मिलते हैं, जिससे कि इसका लुक और स्पोर्टी हो जाता है। बाकी हेडलाइट, टेल लाइट एंड जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर एंड ऑल है वो सब पुरानी NS की जो सीरीज़ है 160 एंड 200 उसी की तरह ही है सेम। तो अब बात करते हैं माइलेज की, तो इसमें 45 से 50 kmpl तक आपको ईजिली दे देगी ये बाइक एंड हाईवे पर और बेटर मिल जाएगा। एंड फाइनली आते हैं प्राइसिंग पर, तो वो 98,000 एक्स शोरूम है। ऑब्वियसली ये बाइक 1 लाख प्लस है ऑन रोड, बट स्टिल इस सेगमेंट में ये वर्थ भी है। तो अब आते हैं फाइनली उस बाइक पे जो इस लिस्ट में नंबर 1 पर है। अगेन ये बजाज की तरफ से है पल्सर 150। ये इकलौती बाइक है इस लिस्ट में जो 150 cc की है। Bajaj Pulsar 150 highest selling 150 cc bike है इंडिया में। इसके muscular design, price segment and engine, ये सब रीज़न है इसकी हाईएस्ट सेलिंग बाइक होने के पीछे। पल्सर सीरीज़ ने इंडिया में बहुत टाइम से मार्केट कैप्चर कर रखा है और इस लिस्ट में भी ये नंबर 1 पर है। शुरुआत करते हैं बाइक के इंजन से। तो कंपनी ने इसमें 149.5 cc का single cylinder air cooled engine दिया है, जो 13.79 bhp की power at 8000 RPM and 13.4 Nm का टॉर्क एट 6000 RPM पर प्रोड्यूस करता है। एंड 1 लाख के बजट में ये सबसे पावरफुल बाइक है एंड इसमें भी आपको 5 स्पीड ट्रांसमिशन देखने को मिलेगा। और अगर बात करें टॉप स्पीड की, तो ये easily 110 to 120 kilometre per hour तक जा सकती है।
लुक्स की बात करें तो ये सेम पुरानी पल्सर की तरह ही है, चाहे वो हेडलाइट हो, टेल लाइट हो या फिर instrument cluster. Same 125 and old 150 जैसा ही लुक है।
बट स्टिल लुक वाइज ये काफ़ी मस्कुलर एंड स्पोर्टी लगती है। और अगर माइलेज की बात करें तो ये ईजिली आपको 45 से 50 के बीच दे देगी। तो फाइनली आते हैं प्राइसिंग पर, तो वो 98,000 एक्स शोरूम है, जो स्टिल ऑन रोड आपको 1 लाख प्लस ही पड़ेगी, लेकिन फिर भी ये इस रेंज में वर्थ है। तो ये थी top 5 bikes under the budget of 1 lakh. इसमें अपनी रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग कोई बाइक चूज़ कर सकते हैं। डिपेंड करता है आपकी रिक्वायरमेंट पर कि आपको लुक चाहिए या फिर आपको परफॉर्मेंस चाहिए या फिर आपको माइलेज। बाकी और भी बहुत बाइक्स है अंडर 1 लाख, बट अगर आप इतनी अमाउंट लगा रहे हैं तो क्यों ना थोड़ा और लगा के सही ऑप्शन चूज़ करें। तो यार यही था आज की इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें एंड ऐसे ही और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then wear helmet and ride safe.